हेलो गाइज, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे चैनल Learn Of Techno पर। तो डियर फ्रेंड, हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो ड्रिल का चल रहा है, ठीक है। इससे पहले हमने हेक्सा है, चीजल है, फाइल है आदि का हमने क्या है कि टॉपिक है वो क्लियर कर लिए कटिंग टूल में। तो आप कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के टेक्निकल लेवल की अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट नोट्स है वो मैं आपके लिए निकाल कर लाया हूँ। तो आप एक बार वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है डियर फ्रेंड। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। तो कल हमने देखा था कि जो फ्लूटेड ड्रिल होती है वो उसके कितने पार्ट्स होते हैं, उसके बाद ड्रिल के कौन से कौन से पार्ट्स होते हैं। एग्जाम में जो इम्पोर्टेंट जो पूछे जाते हैं सिर्फ उन्हीं से रिलेटेड हमने जानकारी ली थी। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप एक बार पहले वो वीडियो देख लीजिए। यानी कि कोई भी चीज़ है अगर आप कंटिन्यू जहाँ से स्टार्ट हुए हैं, स्टार्ट से अगर आप कोई चीज़ को लेकर चलते हैं तो एंड तक जाएंगे तो आपको सारा कुछ क्लियर होता जाएगा। अगर आप कोई चीज़ को बीच से अगर शुरुआत करेंगे तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा, ठीक है डियर फ्रेंड। तो इससे पहले जो चीजल की दो क्लासें हो चुकी है, सॉरी ड्रिल की दो क्लासें हो चुकी हैं, उनको ज़रूर आप वॉच कीजिएगा। इसके बाद इस वीडियो को वॉच करें, ठीक है। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। तो आज हम जानेंगे बॉडी क्लियरेंस। बॉडी क्लियरेंस क्या होता है? तो यह मार्जिन के नीचे छोटे व्यास वाला भाग होता है। किसके? बॉडी के नीचे जो मार्जिन जो हमारी बनी होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक से दो एम एम मोटाई में क्या होती है, ड्रिल पर मार्जिन बनी होती है। और मार्जिन के जस्ट पीछे वाले अगर भाग देखेंगे तो वो क्या है, नीचा हुआ भाग होता है, ठीक है, जिसको क्या लैंड बोलते हैं। तो वहाँ पर क्या एक क्लियरेंस दिया जाता है, ठीक है। तो वो मार्जिन की वजह से वहाँ पर क्लियरेंस मिल जाता है, जिससे हमारी ड्रिल की बॉडी है वो पूरी जॉब के साथ टच में नहीं आती और वहाँ पर घर्षण नहीं होता है, ठीक है। तो इसने क्या बोला है कि मार्जिन के नीचे छोटे व्यास वाला भाग होता है जिससे बॉडी को क्लियरेंस मिल जाता है। यह ड्रिल के व्यास से कम साइज का होता है, इसे क्लियरेंस डाया या क्लियरेंस व्यास भी कहते हैं, ठीक है। बॉडी क्लियरेंस को क्लियरेंस व्यास भी कहते हैं, ठीक है, क्लियरेंस डाया भी कहते हैं बॉडी क्लियरेंस को। तो ठीक है, ये मार्जिन के बाद जो ड्रिल का जो बचा हुआ भाग होता है, जो आपने देखा होगा नॉर्मली ड्रिल में जो मार्जिन वाला भाग होता है वो ऊपर उभरा हुआ होता है, और जो नीचे दबा हुआ जो भाग होता है वही क्या होता है, हमारा बॉडी क्लियरेंस होता है, ठीक है।
नेक्स्ट है इसमें वेब। वेब क्या होता है? तो यह ड्रिल के बीच में एक्स के साथ वाले भाग में होता है। यह ड्रिल फ्लूइड्स के बीच का भाग होता है। यह नीचे से पतला और ऊपर की ओर मोटा होता जाता है। नीचे से पतले का क्या मतलब है? पॉइंट की तरफ से पतला और नीक की तरफ क्या होता है? मोटा होता जाता है। वेब कौन सा होता है? जैसे फ्लूट कट गया, एक इस साइड से फ्लूट कट गया और दूसरा इसके सामने फ्लूट कट गया, तो इन दोनों के बीच में जो ये जो दूरी है, जो ये जो दूरी है, ये जो मोटाई बच जाती है दोनों के बीच में, वही क्या होता है? हमारा वेब होता है। ठीक है, तो ये क्या होता है? पॉइंट की तरफ से पतला होता है और जैसे हम नीक की तरफ जाएंगे ऊपर की तरफ ड्रिल में, तो उधर क्या है? मोटा होता जाता है। अब ये मोटा क्यों होता जाता है? तो ये एक तो ड्रिल को मजबूती देता है, ठीक है, और दूसरा इसमें ये कारण होता है कि कई बार क्या होता है, जैसे नॉर्मली क्या हम ड्रिलिंग है वो वर्टिकली करते हैं, जैसे लेथ मशीन में क्या होता है, हॉरिजेंटल ड्रिलिंग ऑपरेशन होता है, हमारा हॉरिजेंटल ड्रिलिंग ऑपरेशन होता है। तो उसमें क्या होता है डियर फ्रेंड कि जैसे हमने हॉरिजेंटल उसमें ड्रिल कर रहे हैं तो कूलेंट हम यहाँ पर डालेंगे, तो अगर वेब, अगर वेब की मोटाई है वो पॉइंट से और नीक की तरफ अगर समान रहेगी तो कूलेंट हमारा यहीं इकट्ठा होता जाएगा। लेकिन इधर क्या है, यहाँ पर हमारी ड्रिल की नीक बनी हुई है, इधर हमारा पॉइंट है, तो पॉइंट की तरफ पतला है, तो ये क्या इसमें एक ढलान बनी हुई होती है, एक इसमें क्या होती है, एक निश्चित ढलान बनी हुई होती है। तो इस वजह से क्या होगा, जैसे हम यहाँ पर कूलेंट डालेंगे हॉरिजेंटल ड्रिलिंग करते टाइम, तो वो कूलेंट क्या होगा, इधर बढ़ता हुआ आगे की तरफ आएगा और हमारा जो ड्रिल कटिंग कर रहा है उस पॉइंट तक पहुंचेगा और ड्रिल के पॉइंट को, ड्रिल के कटिंग एज को क्या रखेगा, ठंडा रखने में सहायता प्रदान करेगा। तो वेब का मुख्य कार्य क्या होता है कि कूलेंट के बहाव के लिए, क्योंकि अगर कोई भी जगह है, अगर वो समतल है, बिल्कुल अगर समतल जगह है, प्लेन जगह है, तो उसमें अगर हम पानी डालते हैं तो वो यहीं स्थिर हो जाता है। लेकिन अगर इसमें थोड़ा सा ढलान बना होगा इधर की तरफ ऐसे, तो जैसे ही हमने यहाँ पर पानी डाला वो क्या होगा, धीरे धीरे आगे की तरफ बहने लगता है। तो वही ढलान इसमें वेब में बनाई हुई होती है। ठीक है डियर फ्रेंड, तो उस वजह से क्या होता है, उस ढलान की वजह से इसमें जो हम कूलेंट जो देते हैं तो वो क्या होता है, हॉरिजेंटल ड्रिलिंग के समय आसानी से पॉइंट तक पहुंच जाता है। ठीक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, यह कई बहुत बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि वेब को पॉइंट की तरफ से पतला क्यों रखा जाता है। तो कूलेंट को, कूलेंट को पॉइंट तक पहुंचाने में सक्षम होता है या पॉइंट तक पहुंचाने में सहायता प्रदान करता है। ठीक है डियर फ्रेंड, नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट अगर हम इसकी बात करें तो नेक्स्ट हमारा आता है लिप्स। अब लिप्स कौन सा होता है, तो लिप्स क्या होता है, यह ड्रिल का सबसे नीचे का भाग होता है जो कि कटिंग एंगल बनाते हैं। इसमें कटिंग एज बनते हैं, जहाँ पर ड्रिल के कटिंग एज बनते हैं, कटिंग एज के जस्ट पीछे, जस्ट पीछे, कटिंग एज के जस्ट पीछे, ठीक है, कौन सा लैंड वाला जो भाग होता है वही क्या लिप्स कहलाता है। ठीक है, जहाँ से कटिंग एज बनते हैं सिर्फ वही भाग क्या कहलाता है, कटिंग एज के जस्ट पीछे लिप्स बनता है। वहाँ पर लिप क्लियरेंस भी दिया जाता है ताकि हमारा ड्रिल के जो लिप्स है वो पूरे बॉडी के साथ टच में ना आए, हमारा जो जॉब है उसके साथ में संपर्क में ना आए लिप्स, और वहाँ पर घर्षण कम हो, ड्रिल का पॉइंट है वो गर्म कम हो, इसलिए क्या उसमें लिप क्लियरेंस भी दिया जाता है। ठीक है, तो लिप क्लियरेंस क्या होता है इसको हम आगे देख लेते हैं। इसमें क्या दिया है लिप क्लियरेंस में, लिप क्लियरेंस में क्या दिया है, कटिंग एज के पीछे वाला भाग टेपर में ग्राइंड कर दिया जाता है जो कार्य के अनुसार रखा जाता है। यानी कि जो ड्रिल कटिंग एज जो बनेंगे, जैसे हम कटिंग एज बनाएंगे ग्राइंडिंग करके, उसके जस्ट पीछे के भाग को थोड़ा सा टेपर में क्या कर देते हैं, ग्राइंड कर देते हैं, उसको बिल्कुल फ्लैट नहीं रखते हैं। तो वहाँ पर क्या है, लिप क्लियरेंस दिया जाता है। लिप क्लियरेंस देने का एडवांटेज क्या होता है कि वहाँ से एक तो जो हमारे जो कटिंग की जो कट जो कटिंग एज होते हैं उनकी धार है वो अच्छी बनती है, और दूसरा उसमें कटिंग जो कटिंग करता है उस टाइम ड्रिल हमारा घूमता है तो जो वर्कपीस होता है उसके साथ में बॉडी है वो कम टच होएगी, तो वहाँ पर क्या है हीट कम उत्पन्न होगी। ठीक है, और ये भी क्या अलग अलग रखा जाता है। जो लिप क्लियरेंस एंगल है वो हार्ड धातुओं के लिए कम रखा जाता है और सॉफ्ट धातुओं के लिए अधिक रखा जाता है। ठीक है dear friend, lip clearance angle है वो क्या है, कठोर धातुओं के लिए कम और हार्ड नॉर्म जो नरम धातुएं होती है उनके लिए लिप क्लियरेंस एंगल अधिक रखा जाता है। अब ऐसा क्यों किया जाता है, तो चलिए हम इसको आगे पढ़ लेते हैं। आगे इसमें क्या दिया है, आगे दिया साधारणतया 12 से 15 डिग्री का एंगल है वो बनाते हैं। लिप क्लियरेंस एंगल है वो कितना, नॉर्मली 12 से 15 डिग्री तक हमारा रखा जाता है। यह नरम धातुओं के लिए अधिक व कठोर धातुओं के लिए कम रखा जाता है, जो 8 से 15 डिग्री तक होता है। ठीक है, कई बार क्या है 12 से 15 डिग्री तक हम साधारण रखते हैं, लेकिन एग्जाम में अगर हमसे पूछा जाता है तो वहाँ से 8 से 15 डिग्री दिया रहता है, तो हम राइट आंसर 8 से 15 डिग्री कर देते हैं। ठीक है डियर फ्रेंड, और इसमें बोला कि नरम धातुओं के लिए अधिक रखा जाता है और कठोर धातुओं के लिए कम रखा जाता है लिप क्लियरेंस एंगल। तो कठोर धातुओं के लिए इसलिए कम रखा जाता है डियर फ्रेंड क्योंकि जो हार्ड मेटल होता है उसको काटने में थोड़ा मतलब मुश्किल से कटता है, किसकी अपेक्षा जो हमारा सॉफ्ट मटेरियल है उसकी अपेक्षा हार्ड मेटल की कटिंग है वो थोड़ी मुश्किल से होती है, ठीक है। उसमें क्या है, जो हमारा कटिंग एज जो होते हैं उन पे प्रेशर ज़्यादा पड़ता है। तो अगर हमने वहाँ पे लिप क्लियरेंस एंगल अधिक रख दिया तो हमारे जो कटिंग एज होंगे वो क्या हार्ड मेटल की जैसी कटिंग करने लगेंगे तो हमारे क्या होंगे, जो कटिंग एज है वो टूटने लगेंगे, ठीक है, वो ब्लंट हो जाएंगे। तो इनसे बचाने के लिए हार्ड मेटल की जब भी हम कटिंग करते हैं तो लिप क्लियरेंस एंगल कम रखते हैं और सॉफ्ट धातुओं के लिए लिप क्लियरेंस एंगल अधिक रखते हैं ताकि वो सॉफ्ट मेटल को आसानी से काट सके, क्योंकि जितना लिप क्लियरेंस एंगल ज़्यादा रखेंगे कटिंग एज उतना ही शार्प बनेगा, धार उनकी उतनी ही तेज़ रहेगी, ठीक है। और पीछे जो उसको जो बेस जो मिलता है, जो सपोर्ट मिलती है, वो क्या है कि कटिंग एंगल अगर हम अधिक रखेंगे, सॉरी लिप क्लियरेंस एंगल अगर अधिक रखेंगे तो जो पीछे से सपोर्ट मिल रही है कटिंग एज को वो कम मिलेगी, और अगर हम लिप क्लियरेंस एंगल कम रखेंगे तो पीछे से जो सपोर्ट मिलेगी वो उसको ज़्यादा मिलेगी, किसकी, लैंड की, ठीक है डियर फ्रेंड। आगे देख लेते हैं इसमें आगे क्या दिया है, इसे लिप क्लियरेंस एंगल भी कहते हैं। लिप क्लियरेंस को क्या, लिप क्लियरेंस एंगल भी कहते हैं, ठीक है। साधारणतः जो लिप क्लियरेंस है वो आठ से पंद्रह सॉरी बारह से पंद्रह डिग्री तक रखा जाता है, ठीक है। और हार्ड धातुओं के लिए कम रखते हैं, सॉफ्ट धातुओं के लिए अधिक रखते हैं। अगर आपको आठ से पंद्रह डिग्री का भी ऑप्शन मिल रहा है तो आप आठ से पंद्रह डिग्री राइट आंसर इसका करके आएंगे, ठीक है डियर फ्रेंड। आगे मैंने कुछ आपके लिए एक टेबल बनाई है जिसमें मेटल का नाम है और हमारा लिप क्लियरेंस एंगल है कि किस मेटल के लिए कितना लगभग लिप क्लियरेंस एंगल है वो रखा जाता है। तो अगर आप साथ साथ में नोट कर रहे हैं तो नोट कर लीजिए, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो इनका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा हार्ड मेटल जैसे कि कार्बन स्टील। अब कार्बन स्टील हार्ड मेटल आ गया। हार्ड मेटल के लिए मैंने क्या बताया था, लिप क्लियरेंस एंगल कम रखेंगे तो कम यानी कि सात से दस डिग्री तक रखा जाता है, ठीक है। आठ से दस डिग्री भी दिया हो हार्ड मेटल यानी कि कार्बन स्टील के लिए। ये क्या होता है, कई बार एग्जाम में जो एग्जामिनर होता है वो क्या करता है कि स्पेसिफिक पूछ लेता है कि स्पेशली एक मेटल का पूछ लेता है कि इस मेटल के लिए कौन सा लिप क्लियरेंस एंगल रखेंगे या कितने डिग्री का लिप क्लियरेंस एंगल इस धातु के लिए स्पेशल रखेंगे, तो वो इंडेक्स वहाँ पर ये चीज़ें काम आती है, ठीक है। मध्यम हार्ड जैसे ड्रा फोर्ज स्टील है यानी कि मीडियम हार्ड मेटल है लाइक ड्रा फोर्ज स्टील है, तो उसके लिए क्या रखेंगे, टेन टू ट्वेल्व डिग्री तक रखेंगे, ठीक है। साधारण कार्य जैसे माइल्ड स्टील नॉर्मल वर्क के लिए कितना रखेंगे, तो ट्वेल्व टू फिफ्टीन डिग्री तक रखेंगे।
अगर हमारा पीतल या तांबा है तो उनके लिए कितना रखेंगे, तो उसके लिए हम रखेंगे 12 से 15 डिग्री तक। इसके अलावा जो हमारा सॉफ्ट कास्ट आयरन है या फिर एल्यूमिनियम है तो उसके लिए लिख रखेंगे 12 से 15 डिग्री तक, ठीक है। हमारी कोई लकड़ी है, वुड है कोई, या फिर बेकेलाइट वगैरह है तो उनके लिए भी 12 से 15 डिग्री का एंगल है वो रखा जाता है, ठीक है। तो इन सभी को आप अलग से नोट कर लीजिए। कई बार क्या होता है कि आपको एक स्पेशली मेटल दे दिया जाता है कि इस मेटल के लिए हम है कितना degree lip clearance angle drill में रखेंगे, या फिर इस मेटल में हमें ड्रिलिंग करनी है तो ड्रिल का लिप क्लियरेंस एंगल कितने डिग्री पर ग्राइंड किया जाए। ऐसे क्या है इसके क्वेश्चन है वो बनते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारा आता है डेड सेंटर। अब डेड सेंटर क्या होता है, तो डियर फ्रेंड इसको चीजल एज या पॉइंट भी कहते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पीछे फिगर में दिखाया था डेड सेंटर, इसको क्या है चीजल एज या फिर पॉइंट भी कहते हैं। यह सबसे नीचे वाला भाग होता है जहां दोनों कोनिकल सतह आपस में आकर मिलती है, यानी कि ड्रिल का जो नीचे जो पॉइंट बनता है उसी को क्या डेड सेंटर बोला जाता है, ठीक है। डेड सेंटर को चीजल एज भी बोला जाता है और इसका भी चीजल एज का भी क्या होता है, चीजल एज एंगल है वो रखा जाता है। तो उसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। हमारे ड्रिल के पार्ट में लास्ट हमारा पार्ट्स आता है हील। तो क्या होता है, कटिंग एज के ठीक पीछे के पॉइंट के भाग को क्या कहते हैं, हील कहते हैं। कौन से, कटिंग एज के जस्ट पीछे के भाग को क्या कहते हैं, हील कहते हैं। यह कटिंग करते समय जॉब की सतह को नहीं छूता है, यानी कि जहां पर हम लिप क्लियरेंस एंगल देते हैं, ठीक है, उस भाग को क्या कहते हैं, हील कहते हैं। जो क्या कटिंग करते समय हमारे जॉब के साथ में संपर्क में नहीं आता, यानी कि जॉब को टच नहीं करता है ऑपरेशन करते समय, ठीक है। और ड्रिल द्वारा जो ऑपरेशन करते हैं उसको ड्रिलिंग बोला जाता है, ठीक है डियर फ्रेंड। डियर फ्रेंड मैं आपके लिए छोटी-छोटी वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूँ, क्योंकि अभी जैसे कि आप भी देख सकते हैं मैंने नया चैनल है वो शुरू किया है। आपकी सपोर्ट की मुझे आवश्यकता है। उसके बाद में मैं आपके लिए लाइव क्लासें भी लेकर आऊँगा, ठीक है। क्लासें भी आपके लिए बड़ी रहेगी, ठीक है डियर फ्रेंड। आपसे कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस है उनके लिए भी नहीं लिया जाएगा, बस अभी आपकी ओनली मुझे सपोर्ट चाहिए। अगर आप किसी भी सेंटर की या फिर स्टेट लेवल की टेक्निकल तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल के साथ ज़रूर जुड़िए। अगर आप ITI या CTI कर रहे हैं तो भी हमारे चैनल के साथ जुड़कर रहिएगा। आपको एक से एक बेहतरीन क्लासें मैं देने की कोशिश करूँगा, ठीक है डियर फ्रेंड। वीडियो अच्छा लगता है तो यहाँ तक अगर आप आए हैं तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है, और शेयर कीजिए ताकि हमें अधिक से अधिक सपोर्ट मिल सके और आपके लिए मैं बेहतरीन कंटेंट है वो प्रोवाइड करवा सकूँ। डियर फ्रेंड मेरा वादा है कि मैं आपको हमेशा यूट्यूब पे ही क्लासें दूंगा और इससे बेहतरीन क्लासें मैं आगे से आगे आपको प्रोवाइड करवाता रहूँगा। ओनली आपकी सपोर्ट की मुझे आवश्यकता है, ठीक है dear friend. Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।